क्या दोस्तों आप लोगों को भी यही समस्या है कि क्या स्टार्टिंग में यूज किया जाए? क्या आप लोग भी इस वजह से परेशान हैं कि क्या बोलें क्या ना बोलें इंग्लिश में? क्या आप लोगों को भी डेली लाइफ के जो यूजेस हैं, जो सेंटेंसेस हैं, छोटे छोटे सेंटेंसेस हैं, वो आपको नहीं आते, आपको नहीं पता? क्या आप भी अपने बच्चों के साथ, अपने दोस्तों के साथ कुछ सिंपल सेंटेंसेस, कुछ इंग्लिश के सेंटेंसेस यूज करना चाहते हैं? अगर चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। आज इस वीडियो को आप एंड तक देखिएगा। आज इस वीडियो के एंड तक मैं आप लोगों को इतने सारे तमाम अच्छे अच्छे वर्ड सिखाने वाला हूं जो आप अपने दोस्तों के साथ, अपने बच्चों के साथ और जहां भी आप बेसिक सेंटेंसेस यूज करना चाहते हैं तो आसानी से बोल पाएंगे और इंग्लिश को सीख पाएंगे। <clears throat> तो पहला सेंटेंस हमारे साथ यह है, इसे मत छुओ। किसी चीज को छूने के लिए मना किया जा रहा है तो वहां पर इसे मत छुओ को बोलते हैं don't touch it. आप चाहें तो मेरे साथ रिपीट कर सकते हैं, don't touch it. मान के चलिए आपके घर में एक छोटा सा बच्चा है, वो इधर उधर की सारी चीजों को छू रहा है, राइट? तो आप उसे बोल सकते हैं don't touch it, right? किसी से भी बोल सकते हैं don't touch it. तो आपको हिंदी बोलने की जरूरत नहीं है यहाँ पर। आपको किसी को मना करना है कि इसे मत छुओ तो आपको बोलना है don't touch it. चलिए देखते हैं नेक्स्ट वर्ड हमारे पास क्या है। नेक्स्ट वर्ड है कृपया समझने की कोशिश करें। कृपया समझने की कोशिश करें। आप किसी को समझाना चाहते हैं, वो समझने के लिए तैयार नहीं है, आप उसे कहना चाहते हैं कृपया समझने की कोशिश करें, please try to understand, please try to understand. आप ये वर्ड्स मेरे साथ रिपीट भी करें, प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड। <clears throat> चलिए नेक्स्ट वर्ड देखते हैं, ये मत करो, don't do it. अगर आप किसी को कहना चाहते हैं भाई ये काम मत करो, ये मत करो, तो आपको इंग्लिश में बोलना होगा don't do it. क्या बोलना होगा आपको? Don't do it. ये सारे जो क्लासेस मैं आज आपको देने वाला हूं, ये सीरीज मैं आप लोगों के लिए शुरू कर चुका हूं आज से। अगर आप भी चाहते हैं अपनी इंग्लिश को एडवांस तक ले जाना तो आपको वो सारे तमाम बेसिक सेंटेंसेज आने चाहिए, आपको पता होने चाहिए हम जो डेली लाइफ में इस्तेमाल करते हैं दोस्तों। तो आज से मैंने सीरीज आप लोगों के लिए शुरू की है जहां पर मैं आपको दूंगा बहुत ही सिंपल छोटे छोटे सेंटेंसेस जो डेली लाइफ में हम इस्तेमाल करते हैं। <clears throat> नेक्स्ट है आपका दिन शुभ हो। अगर आपको किसी को बोलना है कि भाई आज का दिन आपका शुभ हो तो आप उसे इंग्लिश में बोलेंगे have a nice day, have a nice day. आप इन सेंटेंसेस को मेरे साथ दो बार, मतलब 2 टाइम्स आपको रिपीट करना है, have a nice day. अभी रिपीट करना है और बाद में भी इस वीडियो को आप 2, 3, 4, 5 जितनी मर्जी टाइम आप इस वीडियो को देखिएगा, इन वर्ड्स को रिपीट कीजिएगा, क्योंकि ये वर्ड्स आपकी लाइफ में डेली यूज होने वाले सेंटेंसेस हैं जो आपको पता होने चाहिए और आने चाहिए। नेक्स्ट है हमारे पास अपने कमरे में जाओ। जब हम किसी को बोलते हैं, अपने बच्चों को बोलते हैं, अपने भाई बहनों से बोलते हैं अपने कमरे में जाओ, इंग्लिश में बोलेंगे go to your room, go to your room, go to your room. चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्या है। नेक्स्ट है मेरा हाथ पकड़ लो। मेरा हाथ पकड़ लो, इंग्लिश में बोलेंगे इसे hold my hand, hold my hand. आप लोगों से भी बोल रहा हूं, अगर आप चाहते हैं इंग्लिश में अपने आप को ब्रिलियंट बनाना, अपने आप को सुपर्ब बनाना, तो sandeep sir भी आप लोगों से कह रहे हैं कि मेरा हाथ पकड़ लो, hold my hand, hold my hand, ठीक है। नेक्स्ट is उसे जाने दो। आप किसी को लिए कहते हैं कि भाई उसे जाने दो, उसे देर हो रहा है, वो लेट हो रहा है, लेट हो रही है, उसे जाने दो। अगर लड़का है तो आप बोलेंगे let him go, अगर लड़की है तो आप बोलेंगे let her go. Late का इस्तेमाल हम किसी को किसी काम को करने देने के लिए यूज करते हैं, तो let him go, let her go. उसे खेलने दो के लिए हम बोलेंगे let him play, उसे पढ़ने दो के लिए हम बोलेंगे let him study. तो लेट पर आप भी इस कॉमेंट बॉक्स में इस वीडियो के बाद आप कितने सेंटेंसेस let के साथ बना सकते हैं, कमेंट में हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। I will see your comment in the comment section below, मैं आपके कमेंट जरूर चेक करूंगा। तो आप बनाइएगा कितने सेंटेंस आप लेट का इस्तेमाल करके बेसिक बना सकते हैं। I will check it. The next is कृपया आज मुझसे मिलो। कृपया आज मुझसे मिलो। मैंने अपना फोन करके अपने दोस्त से कहा कि कृपया आज मुझसे मिलो। इंग्लिश में इसे बोलेंगे please meet me today, please meet me today. आप अपने दोस्तों से बोल रहे हो, कजन से बोल रहे हो, आज दिवाली है या होली, आपका जो भी फेस्टिवल है, आप अपने दोस्तों से कहना चाह रहे हो कि आज मुझसे मिलो, please meet me today, please meet me today. आप चाहो तो साथ साथ में स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं याद करने के लिए। नेक्स्ट है कृपया एक बार और कोशिश करो, please try one more time. अगर आप किसी को बोल रहे हैं, आपका कोई दोस्त है किसी चीज को ट्राई कर रहा है, तो वहां पर बोल सकते हैं कृपया एक बार और कोशिश करो, please try one more time, please try one more time, please try one more time, right. कोई भी व्यक्ति किसी फील्ड में ट्राई कर रहा है तो वहां पर बोल सकते हैं please try one more time. चलिए नेक्स्ट है अच्छे कर्म करो। हम हमेशा किसी न किसी को सलाह देते हैं अच्छे काम करने के लिए, अच्छे कर्म करने के लिए, और ध्यान रखना जिसके अच्छे कर्म है उसको अच्छा फल जरूर मिलेगा, राइट। तो अपने कर्म करिए, राइट, कर्म करिए। ईश्वरम करोति शुभम करोति, भगवान जो भी करता है बहुत अच्छे के लिए करता है। आप लोगों को केवल कर्म करने हैं, ऊपर वाला आपको फल देगा, वो अपने समय से अपने हिसाब से देगा। तो अपने अच्छे कर्म करिए, do good deeds. The next is तुमसे कल मिलेंगे, तुमसे कल मिलेंगे, सी you tomorrow. तुमसे कल मिलेंगे। अगर आप किसी को कहना चाहते हैं भाई तुमसे कल मिलेंगे, तो आप उसे बोल सकते हैं सी you tomorrow.
The next is आज मैं बहुत व्यस्त हूँ। अगर आप किसी को कहना चाहते हैं कि भाई आज मैं व्यस्त हूँ, मैं आपसे मिल नहीं सकता, मैं आपके पास आ नहीं सकता या आ नहीं सकती, तो आज मैं बहुत बिजी हूँ, आज मैं बहुत व्यस्त हूँ, तो आप इंग्लिश में से बोल सकते हैं today I am very busy. तो ध्यान रखना, I am को शॉर्टकट में बोलते हैं आम, राइट? I am नहीं, I'm. So today I am busy, I am very busy. क्या आप लोग आज व्यस्त हैं? अगर हैं तो लिखिए कमेंट बॉक्स में yes sir I am busy today. अगर नहीं है तो बोलिए no sir I am not busy today, right? आप इन वर्ड्स को इस्तेमाल करें, इन बेसिक sentences को आप अपनी डेली लाइफ में लेकर आएं, क्योंकि बेसिक बेसिक से ही आप एडवांस तक पहुंचेंगे मेरे दोस्त। आपसे बात कर रहा हूं, यूज करते रहिए। नेक्स्ट है मैं तुम्हें सिखा सकता हूं। अगर कोई व्यक्ति आपके पास आया, आपसे पूछ रहा है कि क्या आप मुझे बता सकते हो, क्या आप मुझे सिखा सकते हो, तो आप बोल सकते हो मैं आपको ये सिखा सकता हूँ, I can teach you, I can teach you, I can teach you, I can teach you. मैं आपको सिखा सकता हूँ, मैं आपको बता सकता हूँ, I can teach you. कोई भी चीज़ जो आप किसी को सिखा सकते हैं, बता सकते हैं, आप बोल सकते हैं I can teach you, I can teach you, I can teach you, right? I can teach you. Okay, the next is घबराओ मत। कुछ ऐसी स्थिति आ जाती है, कुछ ऐसी परिस्थिति आती है जहां पे लोग घबराते हैं, तो वहां पर आप बोल सकते हैं don't panic, don't panic. आप इन वर्ड्स को रिपीट कर सकते हैं मेरे साथ, don't panic. मतलब कोई भी ऐसी स्थिति जहां पर सामने वाला किसी चीज को लेकर घबरा रहा है, तो आप उससे कहना चाहते हैं घबराओ मत, don't panic, Sandeep sir is here, मैं आपके साथ हूं आपके इस इंग्लिश के मिशन में, आप लोगों की जिम्मेदारी हमारी है। Don't panic, घबराने की जरूरत नहीं है, कहीं भटकने की जरूरत नहीं है, हम आपको पूरा साथ देंगे। आप इन वर्ड्स को अगर रिपीट करें तो बोलिए यस सर, कमेंट बॉक्स में लिखे बताइए यस सर, अगर आप इन्हें रिपीट कर रहे हैं, क्योंकि रिपीट करना बहुत जरूरी है, है ना? रिपीटेशन होगा तो आप बहुत अच्छा कर सकते हैं, तो रिपीट करते रहे इन वर्ड्स को। <clears throat> Next word देखते हैं, चलिए क्या है। मुझे ये वाला पसंद है। कहीं आप जाते हैं, कहते हैं यार मुझे ये वाला जो ड्रेस है वो पसंद है, मुझे ये वाली कार पसंद है, यह वाला और यह वाली को हम बोलते हैं this one, वो वाला को बोलते हैं that one. Is that fine? अगर आप कहते हैं कि भाई मुझे ये वाली शर्ट पसंद है, I like this shirt, या I like this one भी बोल सकते हैं, I like this one, I like this one, ये वाली चीज मुझे पसंद है। कोई किताब है, कोई शर्ट है, कोई पेन है, कुछ भी है, आप वहां वन लगा सकते हैं, आप बोल सकते हैं I like this one. कोई वॉच आपको पसंद आ रही है मार्केट में, अपने फ्रेंड्स को बोल सकते हैं I like this one, I like this one, I like that one. तो बहुत ही प्यारा वर्ड है ये, और आप लोगों को आदत डाल लेनी चाहिए अभी से इस तरह के बेसिक sentences अपनी लाइफ में बोलने के लिए। और आप इन sentences के स्क्रीनशॉट साथ साथ में ले सकते हैं, मैं साइड में भी होकर आप लोगों को सिखा रहा हूं, आप इन वर्ड्स को मेरे साथ रिपीट भी करते रहिए।
तो ऐसा आज बहुत सारे तमाम वर्ड्स मैं आपके लिए लेकर आया हूं। नेक्स्ट है मुझे तुम्हारी जरूरत है, मुझे तुम्हारी जरूरत है, तुम्हें मेरी जरूरत है, हम दोनों को एक दूसरे की जरूरत है। मुझे स्टूडेंट्स चाहिए सिखाने के लिए, आपको एक गुरु चाहिए सिखाने के लिए, राइट। तो गुरु है आपके साथ सिखाने के लिए और एक मतलब विद्यार्थी है जिसको मैं सिखाऊं, तो एक दूसरे के साथ हम साथ में है, एक दूसरे की हमें जरूरत है, है ना। तो मुझे तुम्हारी जरूरत है, I need you, I need you. मुझे आपकी मदद की जरूरत है, I need your help आप बोल सकते हैं। मुझे पैसों की जरूरत है, I need money. तो आप मुझे बताएं कि आपको अपनी जिंदगी में किस किस चीज की जरूरत है, वो जरूर मुझे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बताएं कि क्या क्या चीज है जो आप अपनी लाइफ में चाहते हैं। I need, जो भी आप चाहते हैं कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके जरूर बताएंगे किस चीज की आपको जरूरत है। और हाँ, जो बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं लाइक जरूर कर दीजिएगा इस वीडियो को, क्योंकि आपका एक एक लाइक मुझे अंदर से एक मोटिवेशन देता है। तो लाइक तो बनता है दोस्त, लाइक तो बनता है। तो एक बार के लिए प्लीज अभी जाकर अपना जो लाइक का बटन है इसे जरूर दबा दीजिए, प्रेस जरूर कर दीजिए। और जो बच्चे इस वीडियो पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ताकि ये सीरीज जो मैंने आज से आपको शुरू करी है ये आपको अब हमेशा मिलेगी। बेसिक सेंटेंसेस की सीरीज मैंने आपको शुरू करी है ताकि आपको बेसिक सेंटेंस की नॉलेज ज्यादा हो मेरे दोस्त। The next is मेरी मदद करो। जब आप किसी कहते हैं भाई मेरी मदद करो, मुझे आपकी मदद की जरूरत है, राइट। अभी तो मैंने कहा I need your help, आप ऐसे भी बोल सकते हैं मेरी मदद करो, आप बोल सकते हैं हेल्प मी, हेल्प मी। अगर मैं कहता हूं उसकी मदद करो, कोई लड़का है तो हेल्प हिम, कोई लड़की है तो help her, right, help us, अगर हमारी मदद करो। तो मेरी मदद करो के लिए इंग्लिश में बोलते हैं हेल्प मी। नेक्स्ट है हिम्मत मत हारो। कई बार होता है क्या है, कुछ लोग अपनी लाइफ में हिम्मत हार जाते हैं, उसके लिए बहुत ही प्यारा वर्ड है don't lose courage, don't lose courage, don't lose courage. ये वर्ड्स मेरे साथ आप 2 से 3 टाइम्स अगर साथ साथ रिपीट करेंगे तो मान लो दोस्तों ये आपके दिमाग में, दिल में अपनी एक जगह बना लेंगे। अगर उन्होंने अपने दिमाग में, आपके दिल में एक जगह बना ली ना दोस्तों, आप इन्हें कभी अपनी लाइफ में नहीं भूल सकते हैं, आप कभी लाइफ में इन्हें नहीं भूल सकते हैं। चले नेक्स्ट वर्ड देखते हैं क्या है। नेक्स्ट वर्ड हमारे पास दिल छोटा मत करो, दिल छोटा मत करो, don't lose heart. दिल छोटा मत करो, don't lose heart. अपना दिल छोटा मत करो, don't lose heart, बहुत ही प्यारा वर्ड है। अगर आपको लगता है किसी व्यक्ति के अंदर कुछ आशाएं थी वो खत्म सी हो रही हैं, आपको लगता है किसी व्यक्ति के अंदर कुछ था कि वो करना चाहता था या करना चाहते थे और वो कर नहीं पा रहा है, तो वहां पर उसे बोल सकते हैं दिल छोटा मत करो, don't lose heart, मैं तुम्हारे साथ हूं ना, एक बार फिर से कोशिश करो, आप बोल सकते हैं उसे। The next word जो है बहुत ही प्यारा वर्ड, मुझे थोड़ा समय दीजिए, give me some time, give me some time. मुझे थोड़ा समय दीजिए, मैं आपके लिए बहुत कुछ कर सकता हूं। मुझे थोड़ा समय दीजिए, मैं आपके लिए ये काम कर सकता हूं, वो काम कर सकता हूं। जब भी आपको किसी को बोलना हो कि मुझे थोड़ा समय दीजिए, give me some time, give me some time, तो गिव मी सम टाइम्स आप बोलकर किसी से उसका कीमती समय ले सकते हैं और मांग सकते हैं।
The next is बस देखते रहो। ये जो वर्ड्स मैं आपको लेकर आया हूँ, जो सीरीज मैं आपके हाथ से शुरू कर रहा हूँ, बस इस सीरीज को देखते रहो। जो वर्ड्स हैं वो बहुत यूनिक हैं, बहुत ही ज़रूरी हैं। इन वर्ड्स को आप मेरे साथ रिपीट जरूर करें। बस देखते रहो, just keep watching, just keep watching. आप लोगों के लिए बहुत सारी कंटेंट और मतलब बहुत सारा कुछ मटेरियल मैं आपके लिए इस चैनल पर बहुत सारा लेकर आ रहा हूं दोस्तों। आप बने रहेगा इस चैनल पर भी मेरे साथ, DSL learning. जो बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं, लाइक करना मत भूलिएगा। और हाँ, आप चाहते हैं कि आपके दोस्त भी आपके साथ इन बेसिक सेंटेंस को सीखें तो ये वीडियो उनके साथ शेयर करना मत भूलिएगा। Don't forget to share this video and don't forget to subscribe this channel as well and press the and hit the like button please. आप जो हमारा जो लाइक बटन है उसे ज़रूर प्रेस करें और सब्सक्राइब को मतलब इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें ताकि आपको आने वाले कई सारे बहुत सारे इंपॉर्टेंट चैप्टर्स टाइम पर मिलते रहे मेरे दोस्त। The next is वो बहुत शर्मीली है। कोई आपकी फ्रेंड है बहुत शर्मीली है, बात नहीं करती है, तो आप बोल सकते हैं she is very shy, she is very shy, मतलब वो बहुत शर्मीली है, बात नहीं करती है। कोई कुछ लड़कों के अंदर भी ये होता है कि वो बात नहीं करते, आप बोल सकते हैं he is very shy. तो वहां पर आप बोल सकते हैं he is very shy, she is very shy. आप मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में आपकी लाइफ में कुछ आपके दोस्त होंगे, उनके नाम के साथ कमेंट में मुझे कमेंट करिए और बताइए कौन कौन आपकी ज़िंदगी में ऐसा व्यक्ति है जो बहुत ज़्यादा शर्मीला है या बहुत ज़्यादा शर्मीली है। देखिए आज मैं आपको पूरा मौका दे रहा हूँ स्क्रीनशॉट लेने का भी, स्क्रीनशॉट लीजिए और इन वर्ड्स को अपने इनबॉक्स या अपने मोबाइल में कहीं ना सेव कर लीजिए और इनको रिपीट करते रहिए। And the next word is इसे खोलिए। जब आप किसी को कुछ गिफ्ट देते हैं तो वहां पर आप बोलते हैं भैया इसे खोल लीजिए, इस बॉक्स को, ओपन it, open it. तो आप इसे इंग्लिश में बोलेगा ओपन it, आप हिंदी में नहीं बोलना है इसे खोल लीजिए, राइट। इंग्लिश में बोलना है ओपन it, open it, इसमें बहुत अच्छी चीजें होंगी, ओपन it, right. तो ओपन it आपको बोलना है इसे खोल लीजिए, देखिए इसमें है क्या, ओपन it. चलिए, so these are the very beautiful words. मैंने आपको ये ब्यूटीफुल वर्ड्स आज सिखाए हैं, होप कि आपको बहुत अच्छा लगा हो दोस्तों। बस मैं यही कहना चाहता हूँ कि आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, कजन, रिश्तेदार, जितने भी लोग हैं उसके साथ शेयर जरूर कीजिएगा, लाइक जरूर कीजिएगा, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा इस चैनल को, ताकि इस सीरीज को आप आगे भी यूं ही देखते रहें मेरे दोस्त। आपसे बात कर रहा हूं, right? So thank you so much everyone for taking this beautiful session. I'll be back with amazing session lesson soon. Till the time, keep watching, keep smiling and keep practicing. Bye bye, take care, have a nice day.